नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए CBSE board class tenth Hindi course A Kshitij काव्यखंड के अंतर्गत पाठ उत्साह लेकर आए हैं, जिसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी nirala ji। तो इस पाठ से संबंधित आज हम पाठ का सार यानी summary लेकर आए हैं। तो चलो शुरू करते हैं। पद संख्या पहला। तो हमने क्या किया, दो भागों में इसको बांट के रखा है, उसी के हिसाब से हमने summary यहाँ प्रस्तुत की है। तो चलो शुरू करते हैं। पद संख्या पहला। इस कविता में कवि ने बादलों के माध्यम से मनुष्य के उत्साह का चित्रण किया है। nirala ji को बादल में क्रांति का स्वर सुनाई देता है, इसलिए वे बादलों को आह्वान करते हुए कहते हैं कि ओ बादल, तुम खूब जोर जोर से गरजो, तुम अपनी तेज आवाज से पूरे आसमान को घेर लो। तुम्हारे काले और घुंघराले बाल बहुत ही सुंदर हैं, ये कल्पना के विस्तार के समान घने हैं। nirala ji बादलों को एक कवि मानते हैं जो अपने हृदय में बिजली की चमक छिपाए हुए हैं। फिर वे कहते हैं कि हे बादल रूपी कवि, तुम संसार को नया जीवन देने वाले हो। तुम अपने अंदर वज्र छिपाकर पूरे संसार में जोश और क्रांति का स्वर भर दो। हे बादल, तुम खूब गरजो। तो ये पहला पद समाप्त हो गया। अब पद संख्या दूसरा। जब मई और जून में चिलचिलाती धूप पड़ती है, तब पूरी सृष्टि में एक तरह की बेचैनी रहती है। इस गर्मी से राहत तभी मिलती है जब बादल आकर बरसते हैं। इसी प्रसंग को लेकर पद में कवि ने बताया कि तेज गर्मी के कारण चारों ओर बेचैनी और व्याकुलता दिखाई देती है। सभी लोग अनमने और परेशान हैं। संसार के सभी जन गर्मी से दुखी हैं, तभी आकाश की अज्ञात दिशा से बादल आ जाते हैं। कवि इन बादलों को आह्वान करते हुए कहता है कि हे बादल, तुम बरस कर गर्म धरती को जल से ठंडा कर दो, अर्थात लोगों को गर्मी से मुक्ति दिला दो, जिससे सभी को गर्मी से राहत मिले। हे बादल, तुम खूब गरजो। तो इस प्रकार ये बहुत ही छोटा था, छोटी सी कविता थी उत्साह, तो उसकी ये summary समाप्त हो गई। तो यह summary परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और रिवीजन की दृष्टि से तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए इतना ही। आप स्वस्थ रहो, खुश रहो। धन्यवाद।